हेलो दोस्तों, आज के इस video में हम Gandhi and the contemporary world, ये आपका एक सब्जेक्ट है दोस्तों। आज के इस video में हम आपके सब्जेक्ट की Unit 2 को काफ़ी डिटेल में कवर करेंगे। बस दोस्तों आप video को एंड तक देखना ताकि सारी बातें आप सही से समझ सकें। देखिए दोस्तों, Gandhi and the contemporary world ये आपका सब्जेक्ट है। इसमें आपको कई सारी यूनिट्स कवर करनी है, ठीक है। I think आपको 5 यूनिट, यूनिट्स कवर करनी है। तो Unit 1 हमने पहले ही कवर कर ली है। आज की इस video में हम Unit 2 की बात करेंगे। इसमें आपको सत्याग्रह को समझना है कि जो सत्याग्रह का टॉपिक है इसको आपको अच्छे से समझना है। इसके अलावा व्यवहार में इसको कैसे अपनाया गया किसान सत्याग्रह के दौरान या टेम्पल एंट्री वगैरह के दौरान, तो इसकी बातें भी आज के इस video में की जाएगी। तो कुल मिलाकर सिलेबस के अनुसार यहाँ पे सारी बातें यहाँ पे आपको समझाई जाएंगी Unit 2 में जो जो आपको पढ़ना है। बस आप दोस्तों video को एंड तक देखना। आप अगर video को पूरा देखोगे तो सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ जाएंगी। दोस्तों यहाँ पे सारी बातें हम यहाँ पे हिंदी में ही करेंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले यहाँ पे आप आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे सब, सबसे पहले जो सत्याग्रह का टॉपिक है आपको इसे समझना है कि आखिर सत्याग्रह क्या होता है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, सत्य और अहिंसा का अटूट संबंध ही सत्याग्रह है। पहले ही आपको सत्य और अहिंसा के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था Unit 1 में। अब यहाँ पे यही कहा जा रहा है कि इन दोनों का अटूट संबंध ही सत्याग्रह का को के विचार को जन्म देता है। सत्याग्रह एक शब्द है जिसे महात्मा Gandhi ने अपनाया था, जिसका मतलब होता है सत्य पर अडिग रहना। एक, यह एक तरीका है जिसमें लोग सत्य के लिए खड़े होते हैं, चाहे उन्हें कितनी भी कठिनाइयां क्यों ना सामना करनी पड़े। सारी बातें दोस्तों आपको समझाई जाएंगी वन बाय वन। बस हम यहाँ पे थोड़ा सा आपको पॉइंट बताकर मैं आपके माइंड में कुछ बातें यहाँ पे डालना चाहता हूँ ताकि आप सारी चीज़ें अच्छे से समझ पाएँ। जब कोई व्यक्ति अहिंसा का पालन करता है और अपने आप को शुद्ध करता है तो उसकी आत्मा सत्य का दर्पण बन जाती है। जब उसे यह विश्वास हो जाता है कि वह सत्य के पथ पर है तो वह सत्याग्रही बन जाता है। अब यहाँ पे बात को समझिए, अगर बहुत ही कम शब्दों में समझा जाए कि इसका अर्थ क्या होता है दोस्तों, सत्याग्रह का क्या अर्थ होता है, तो दो-, दोस्तों इसका अर्थ है सत्य पर अडिग रहना। मतलब आप सच्चाई के लिए खड़े हो, आप जो सच्चाई है आप उसी के रास्ते पर चल, चल रहे हो। मतलब आप सत्य का साथ नहीं छोड़ रहे हो, आप सच्चाई के रास्ते पर ही चल रहे हो, ठीक है। आप सत्य पर अडिग हो। अडिग मतलब आप मतलब पूरी तरह सत्य पर ही टिके हुए हो। तो दोस्तों इसे ही सत्याग्रह कहा जाता है। ये कम शब्दों में इस-, इसके एक व्यापक, इसका एक व्यापक अर्थ है, ठीक है। इसमें क्या होता है, लोग सत्य के लिए खड़े होते हैं, ठीक है। सच्चाई की जो सच्चाई बात, सच्चाई की जो बात है, जो सच है, उसके लिए लोग खड़े होते हैं, ठीक है। और चाहे उन्हें कितनी भी कठिनाइयों का सामना क्यों ना करना पड़े।
इसके अलावा दोस्तों जो सत्याग्रही है उसका क्या मतलब है कि देखिए सत्य के पथ पर है, अगर व्यक्ति को लगता है कि वो सत्य के पथ पर है यानी कि सच्चाई के रास्ते पर ही चल रहा है, वो सच का ही साथ दे रहा है अगर कोई व्यक्ति, तो वो सत्याग्रही है। तो यहाँ पे बात यही है कि जैसे कि अहिंसा जो सत्य है, ठीक है, ये ये सारी चीज़ें एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। तो सत्य और अहिंसा का अटूट संबंध सत्याग्रह है, और सत्य और अहिंसा को हमने लास्ट वीडियो में समझा भी था यूनिट वन में, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम बात करें सत्याग्रह की, तो दोस्तों यहाँ पे इसका मतलब यही है कि सत्य पर अडिग रहना, ठीक है, सच्चाई पर ही टिके रहना, जो सच बात है उसी पर टिके रहना, और, और मतलब यहाँ पे है कि आप सत्य के सच्चाई के रास्ते पर चल रहे हो, ठीक है, ये तो वो सत्याग्रही कहलाता है जो सत्य के पथ पर है। दोस्तों यहाँ पे हर एक पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो सभी पॉइंट्स को समझिए। सत्याग्रही कभी हार नहीं मानता, वह सत्य के पथ से कभी भी विचलित नहीं होता है, चाहे उसे कितनी भी कठिनाइयों का सामना क्यों ना करना पड़े। वह अपने विरोधी के हृदय को बदलने का प्रयास करता है, ना कि उसे दुख पहुंचाता है। Gandhi जी ने यही सत्याग्रह की विधि अपना अपनाई थी जब वे भारत की स्वतंत्रता दिला भारत को स्वतंत्रता दिलाने के लिए संघर्ष कर रहे थे। आज के समय में भी जब हमारे पास बहुत ही विनाशकारी हथियार हैं, सत्याग्रह की महत्ता और भी बढ़ गई है। सत्याग्रह का सिद्धांत यह सिखाता है कि सत्य हमेशा स्थायी होता है, लेकिन मनुष्य स्वयं अधूरा होता है। इसलिए कोई भी व्यक्ति यह नहीं कह सकता कि उसने सत्य का पूरा ज्ञान प्राप्त कर लिया है। राजनीति में सत्य की परिभाषा पर भी लोगों के विचार अलग-अलग हो सकते हैं। ऐसी स्थिति में महात्मा Gandhi के अनुसार हमें जिद्दी नहीं होना चाहिए, ठीक है। सत्याग्रही को, को चाहिए कि वह अपने विरोधी के साथ बातचीत करे और उनके दृष्टिकोण को समझने का प्रयास करे, ताकि दोनों मिलकर सत्य की खोज कर सकें। यहाँ पे देखिए दोस्तों, अब राजनीति के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो सत्य की अलग-अलग परिभाषा हो सकती है, लेकिन फिर भी Gandhi जी ने कहा है कि हमें जिद्दी नहीं होना चाहिए। सत्याग्रही को चाहिए कि वह क्या करे, अपने विरोधी के साथ बातचीत करे और उसके दृष्टिकोण को, उसके, उसका जो विचार है उसको समझने का प्रयास करे और दोनों मिलकर सत्य की खोज करें। अगर विरोधी सत्याग्रही के बातचीत का निमंत्रण ठुकरा देता है, यानी वह बातचीत के लिए तैयार नहीं होता, तो सत्याग्रही को नैतिक दबाव का उपयोग करना चाहिए। मतलब यहाँ पर Gandhi जी दोस्तों हिंसा का समर्थन तो करते ही नहीं है Gandhi जी, तो यहाँ पर Gandhi जी अहिंसा के रास्ते पर चलते हुए ही यहाँ पे सत्याग्रह की बात करते हैं। जैसे कि यहाँ पर उन्होंने कहा है कि नैतिक दबाव बनाना चाहिए। जैसे कि मान लो जो विरोधी पक्ष है वो बिल्कुल भी बात मानने को तैयार ही नहीं है, तो उसके ऊपर एक नैतिक दबाव बनाया जा सकता है। जैसे कि समाज है तो समाज थोड़ा दबाव बनाए उसके ऊपर, ठीक है, जैसे पंचायत वगैरह होती है तो वहाँ पे इसको उसके ऊपर थोड़ा दबाव बनाया जाए, बट यहाँ पे हिंसा का समर्थन Gandhi जी नहीं करते हैं।
तो दोस्तों यही है यहाँ पे सत्याग्रह का जो मतलब आपको जो थ्योरी पढ़नी थी वो यही है। यहाँ पर जितनी भी बातें लिखी हैं, जितने भी पॉइंट्स लिखे हैं, यहाँ पे हर एक पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो हर एक पॉइंट्स को यहाँ पर ऐड करिए, और जब आप आंसर राइटिंग भी करेंगे कि सत्याग्रह क्या है उसके बारे में जो भी बातें लिखेंगे तो यहाँ पे आप इन सभी बातों को भी लिखेंगे। और, और अभी मैं आपको और भी बातें पढ़ा रहा हूँ कि किस तरह व्यवहार में Gandhi जी के द्वारा सत्याग्रह के विचार को अपनाया गया, तो उसके वो भी आप लिख सकते हैं। बाकी थोड़ा यहाँ पे मैं कंक्लूड कर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, सत्याग्रह का मतलब यहाँ पे यही है कि सच्चाई के रास्ते पर लोगों, लोगों को चलना है और लोगों को अपने विरोधी पक्ष से बातचीत करने को भी तैयार रहना है कि जो भी विरोधी पक्ष है उससे बातचीत कर कर भी एक सही रास्ता निकाला जाए। और यहाँ पे मेन चीज़ है जो सत्य है उसी के ऊपर आपको टिके रहना है, जो सच्चाई वाली जो बात है आपको उसी का साथ देना है, सच्चाई के रास्ते पर चलना है। जैसे कि जाहिर सी बात थी, अगर हम औपनिवेशिक, जो औपनिवेशिक भारत था उसमें अगर हम बात करें, सत्याग्रह की बात करें दोस्तों, तो जाहिर सी बात है जो ब्रिटिशर्स थे, ठीक है, उनका जो शासन था भारत पर वो सही नहीं था। या दोस्तों जो शासन की जो पॉलिसीज़ वगैरह, जो नीतियाँ वगैरह अपनाई गई थी ब्रिटिशर्स के द्वारा भारत में, ठीक है, वो अन्यायपूर्ण थी, ठीक है। तो ऐसे में एक सत्याग्रही का ये भी काम था कि जो मतलब जो चीज़ सच, जो सच है, जो हकीकत है, उसका साथ दे और सच्चाई के लिए फिर वो संघर्ष करने को भी तैयार रहता था, ठीक है। जैसे कि दोस्तों Gandhi जी ने किया भी, जैसे कि अब जो किसान थे चंपारण सत्याग्रह में हमने क्या देखा, या मतलब जो जो किसान थे उनकी जो स्थिति थी वो दयनीय थी, जो मतलब पॉलिसीज़ वगैरह लगाई गई थी, लगान वगैरह जो लगाए गए थे सरकार के द्वारा, या जो अलग-अलग जो जो मतलब बागान मालिक थे उनके द्वारा, वो बहुत ज़्यादा था, मतलब अन्यायपूर्ण था। तो सच्चाई मतलब सत्य ये हुआ ना कि एक सही नियम होना चाहिए, एक सही उनसे टैक्स लिया जाना चाहिए। तो सत्याग्रह में यही हुआ कि सच्चाई के रास्ते पर मतलब टिक चलना है, सत्य पर अडिग रहना है, चाहे कितनी भी कठिनाइयाँ क्यों ना है, सत्य पर अडिग रहना है, खड़े रहना है, सत्य के रास्ते पर ही चलना है। तो ये है सत्याग्रह। I hope यहाँ तक आपको बात समझ में आई होगी, ठीक है। हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, हर एक पॉइंट को आप ऐड कीजिए। जैसे कि यहाँ पे क्या है, सत्याग्रह का सिद्धांत ये सिखाता है कि सत्य हमेशा स्थायी होता है। अब ये भी बात आप ऐड करेंगे, क्योंकि देखिए समझने के लिए तो आप दो बातों, दो पॉइंट्स में आप समझ जाएंगे बात, लेकिन कई सारी बातें हैं इसमें, ठीक है। हर एक पॉइंट को आप ऐड करने का प्रयास करें। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों बार बार, क्योंकि मैंने ऑलरेडी काफ़ी आप लोगों के लिए शॉर्ट पॉइंट्स बनाए हैं। तो आप अगर इन सभी पॉइंट्स को ऐड करेंगे तो अच्छा रहेगा, लेकिन अगर आप इनसे भी कम पॉइंट ऐड करेंगे तो आप लोग खुद सोचिए कि आप लोग मतलब कितना कम कर रहे हैं। तो यही काम करिए कि आप पूरा करिए, ठीक है। छोटी वीडियो है लेकिन जितना है उत-, उ-, उसको पूरा ब-, आप याद कीजिए, उसके उसके पूरे नोट्स आप बनाइए। तो ये चीज़ें हैं। अब यहाँ पे दोस्तों हम समझ रहे हैं व्यवहार में। अब व्यवहार में एक्शन में, जैसे कि आपकी सिलेबस में यहाँ पे लिखा है, आप सिलेबस देख सकते हैं थोड़ा यहाँ पर, जैसे कि यहाँ पे लिखा है ना सत्याग्रह इन एक्शन। एक्शन का मतलब होता है व्यवहार में किस तरह से दिखाई दिया। ये तो हमने कॉन्सेप्ट की बात कर ली, थ्योरी की बात करी अभी हमने, ठीक है। ये, ये सत्याग्रह ये, ये होता है, अभी हमने ये बात की। लेकिन जब किसान सत्याग्रह व्यवहार में आया तो वो किस तरह का था, मतलब एक्शन में, व्यवहार में सत्याग्रह का प्रयोग कैसे किया गया। तो Gandhi जी के द्वारा किया गया था इसका प्रयोग व्यापक स्तर पर। जैसे कि हम देखते हैं जो किसान सत्याग्रह था, चंपारण उदाहरण मिल जाता है हमें, चंपारण सत्याग्रह, सत्याग्रह, खेड़ा सत्याग्रह का उदाहरण मिल जाता है हमें। तो व्यवहार में, प्रैक्टिकल लाइफ में इसका प्रयोग किया गया। Gandhi जी ने किसानों के अधिकारों के लिए सत्याग्रह चलाया। उन्होंने किसानों को उनके अधिकारों के बारे में जागरूक किया और उन्हें अपने अधिकारों के लिए संघर्ष करने के लिए प्रेरित किया। तो अब देखो, सत्याग्रह का विचार अब आपको और अच्छे से समझ में आएगा कि यहाँ पे लोग अपने हक के लिए, ठीक है, संघर्ष करने के लिए भी तैयार रहते हैं। मतलब वो जो सच्चाई का मार्ग है दोस्तों, उसी पर चल रहे हैं वो। मतलब ये है कि वो गलत चीज़ सहन भी नहीं करेंगे, ऐसा नहीं है कि कोई उनको गुलाम बना ले, ठीक है। सत्याग्रह में, अहिंसा में ये विचार भी शामिल है कि अन्याय नहीं सहा जाएगा। तो ये बातें हैं। उदाहरण के लिए दोस्तों यहाँ पे हम किसान सत्याग्रह के को समझ रहे हैं, तो हम यहाँ पे देखिए उदाहरण के लिए हम चंपारण सत्याग्रह देखते हैं। सत्याग्रह को 1917 में हुआ था दोस्तों ये। यह भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में महात्मा Gandhi द्वारा नेतृत्व की गई पहली सत्याग्रह आंदोलन था। मतलब देखिए इसे पहला सत्याग्रह आंदोलन भी माना जाता है चंपारण सत्याग्रह को। इसमें भी बिहार के चंपारण जिले के किसानों ने ब्रिटिश उपनिवेशवादियों के खिलाफ विद्रोह किया था। ये किसान नील की खेती के लिए मजबूर किए जा रहे थे, जिसके बदले में उन्हें लगभग कोई भुगतान नहीं मिल रहा था। Gandhi जी ने इसे अपना पहला सत्याग्रह आंदोलन बनाया और इसके द्वारा भारतीय युवा और स्वतंत्रता संग्राम को दिशा दी। तो इस, इसका एक महत्व दोस्तों ये भी है कि ये पहला था, लेकिन हम पहले दूसरे की बात नहीं कर रहे हैं, हम तो ये बात कर रहे हैं कि व्यवहार में, प्रैक्टिकल लाइफ में ये जो सत्याग्रह का जो मतलब विचार है वो किस तरह से सामने हमें दिखाई देता है। तो किसान सत्याग्रह के रूप में हमें दिखाई दिया। कैसे दिखाई दिया? चंपारण में, उदाहरण के लिए चंपारण में हम देख सकते हैं कि चंपारण बिहार का एक जिला है चंपारण, तो वहाँ पर महात्मा Gandhi के द्वारा ये सत्याग्रह चलाया गया किसानों के अधिकारों के लिए, किसानों को अन्यायपूर्ण जो नीतियाँ थी उन उनसे बचाने के लिए। अब यहाँ पे क्या हुआ था मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ। देखिए दोस्तों, चंपारण जो जिला था बिहार का, यहाँ पर जो किसान थे उनके साथ अंग्रेज जो बागान मालिक थे उन्होंने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था, एक अनुबंध किया था। वो अनुबंध दोस्तों ये था कि किसानों को अपनी ज़मीन के 20 में से तीसरे हिस्से पर, 20 में से तीसरे हिस्से पर नील की खेती करनी थी। मतलब मान लो कि एक किसान है तो उसके पास जो ज़मीन है उसको 20 पार्ट में, 20 पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। और 20 में से दोस्तों उसका जो तीन हिस्सा है, 20 में से जो, जो तीन हिस्सा है उस पर नील की खेती करना अनिवार्य था। एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हो गया था जो बागान के मालिक थे उनके साथ और किसान के बीच। अब किसानों को मजबूरी में भी अब अपने ज़मीन का जो मतलब 20 में से तीसरा जो हिस्सा था उस पर नील की खेती करनी ही पड़ती थी। और जाहिर सी बात है दोस्तों, यहाँ पे ध्यान दो, जो नील है दोस्तों वो आ, मतलब बात को समझिए, वो जो मतलब एक वाणिज्यिक खेती है दोस्तों। ये नील की जो खेती है वो एक वाणिज्यिक खेती है। वाणिज्यिक का मतलब यह है कि इसका व्यापार होगा। आप खुद सोचिए, आसपास गांव में अगर आप रह रहे हैं तो अगर आप गरीब हैं काफ़ी, तो आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत किस चीज़ की है? अनाज की है। खाने की चीज़ें जो होती हैं उसकी आवश्यकता आपको अधिक है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या था कि ये एक ऐसी खेती करवा रहे थे बागान मालिक कि जिसका वो व्यापार कर सकें। और व्यापार क्या होगा? व्यापार होगा देश में कहीं दूसरी जगह पे व्यापार होगा, इंटरनेशनली कहीं चीज़ें बेची जाएंगी, है ना। तो ये मतलब वाणिज्यिक रूप में ये कराया जा रहा था। और सबसे बड़ी बात यहाँ पे कि जो नील की खेती खेती थी दोस्तों यहाँ पर, अब यहाँ पे मैं आपको करंट, यहाँ पे मैं 2017 के टाइम का करंट मतलब उस उस टाइम की सिचुएशन बता रहा हूँ कि आखिर चंपारण सत्याग्रह क्यों हुआ। तो एक चीज़ तो यहाँ पे सिंपल है कि मतलब नील की खेती का मतलब एक कॉन्ट्रैक्ट साइन कराया गया था, ठीक है, ये बात तो हुई थी अंग्रेज जो बागान मालिक थे उनके बीच और किसानों के बीच, तो ये ठीक था, ये चीज़ें हुई थी। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ जाती है दोस्तों, तब बढ़ती है जब जो नील की खेती थी अब ये इतनी ज़्यादा मतलब देखिए इंटरनेशनल मार्केट में ना दोस्तों जो जर्मनी था तो उसके द्वारा रासायनिक जो डाई वाई होती है मतलब जो कलर्स होते हैं उनका मतलब निर्माण किया गया था। अब उस वो रासायनिक थे, केमिकल्स के रंग थे, तो अब उनको वो सस्ते पड़ते थे। या मार्केट में आप ये कह सकते हैं कि जो नील की खेती का जो महत्व था दोस्तों वो मार्केट में कम हो गया था। अब इससे प्रॉब्लम ये हो गई थी दोस्तों कि अब मार्केट में इसका महत्व कम हुआ तो मतलब पैसे भी कम मिलेंगे। अब जो बागान मालिक थे तो वो तो चाहे वो उनको तो मतलब नुकसान हो ही रहा था, लेकिन दोस्तों उन्होंने अपना बिल्कुल भी नुकसान नहीं किया। अब क्योंकि किसान भी चाहते थे कि वो नील की खेती ना करें और नील की खेती की जगह गेहूं वगैरह उगाएं, लेकिन अब क्या हुआ दोस्तों कि जो बागान मालिक थे उन्होंने कहा किसानों से कि आप अगर नील की खेती नहीं करते हैं तो आप हमें इतना ज़्यादा कर देंगे। उन्होंने क्या करी, जो बागान मालिक थे उन्होंने टैक्स बढ़ा दिए। देखिए बागान मालिक का बिल्कुल भी नुकसान नहीं। अब बागान मालिकों ने क्या किया कि चलो ठीक है आप नील की नील की खेती नहीं कर रहे हो, नहीं मत करो, लेकिन लेकिन उन्होंने जो जो टैक्सेस थे दोस्तों, जो कर थे, उसको काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया बागान मालिकों ने। और साथ में दोस्तों ये बात भी हुई कि किसान जो भी अनाज उगा रहा था, जो भी गेहूं चावल जो भी मतलब वो उगा रहा था, उसको जो बागान मालिक थे वो खुद ही डिसाइड कर लेते। बागान मालिक दोस्तों वो खुद ही वो दोस्तों खुद ही रेट तय कर लेते थे कि वो किस रेट पर खरीदेंगे, और उसी किस उस किसान को उसी रेट पर बागान मालिक को अपनी फसल बेचनी पड़ती थी। तो इससे कुल मिलाकर बात यही हो रही थी कि जो बागान मालिक थे, जो अंग्रेज बागान मालिक थे दोस्तों, उन्हीं को फ़ायदा हो रहा था। कुल मिलाकर बात ये थी, ठीक है, सारा सारा लाभ जो था वो उन्हीं को हो रहा था और किसानों की स्थिति बहुत ज़्यादा दयनीय हो चुकी थी। नील की खेती के लिए पहले तो अनुबंध करा लिया गया था, ठीक है, एक मतलब कॉन्ट्रैक्ट साइन कराया गया था कि भाई आपका आपके लिए कंपलसरी है नील की खेती करो। और नील की खेती के साथ ही यहाँ पे ये बात भी थी, जो टैक्सेस थे, जो कर वगैरह थे, उनको बढ़ा दिया गया, टैक्स वगैरह वगैरह को बढ़ा दिया गया काफ़ी ज़्यादा। और जो बागान मालिक थे वो अनाज वगैरह भी किसानों से अपने मन मन जो उनका मन था रेट लेने का, उसी रेट पर वो अनाज भी खरीद लेते थे। तो कुल मिलाकर सब कुछ मतलब बागान मालिकों के पक्ष में ही हो रहा था।
तो फिर दोस्तों ऐसे में फिर यहाँ पे महात्मा Gandhi जी को बुलाया जाता है, फिर महात्मा Gandhi जी यहाँ पर आते हैं चंपारण ज़िले में, फिर ये सारी स्थिति देखते हैं और फिर वो सत्याग्रह, ये चंपारण सत्याग्रह आंदोलन यहाँ पर चलाते हैं, ठीक है, ये चंपारण सत्याग्रह चलाते हैं और इसका उन्हें एक पॉजिटिव यहाँ पे संकेत भी मिलता है। तो यहाँ पे दोस्तों ये चंपारण सत्याग्रह एक व्यवहार के रूप में यहाँ पर आपको दिखाई दिया, ठीक है। चंपारण में हमने सत्याग्रह को व्यवहारिक स्तर पर यानी कि प्रैक्टिकली देखा, तो ये बात है। इसके अलावा खेड़ा, खेड़ा सत्याग्रह भी था। तो देखिए व्यवहार में हमने खेड़ा सत्याग्रह को भी देखा है, जैसे कि यह महात्मा Gandhi के द्वारा नेतृत्व की किया गया पहली असहयोग आंदोलन। देखिए इसे ना असहयोग आंदोलन कहा जाता है, पहला असहयोग आंदोलन माना जाता है खेड़ा सत्याग्रह को, ठीक है। इस सत्याग्रह में खेड़ा के किसान पाटीदार समुदाय ने तेईस प्रतिशत कर वृद्धि का विरोध किया जो उन पर लगाया गया था, फसल की विफलता और प्लेग और कोलेरा के प्रकोप के बावजूद। देखिए दोस्तों एक नियम था जो मतलब राजस्व से संबंधित नियम वगैरह था, टैक्स वगैरह से संबंधित, तो उस देखिए दोस्तों यहाँ पे ये प्रावधान किया गया था कि अगर किसी की फसल दोस्तों एक, अगर किसानों की फसल दोस्तों एक चौथाई से कम होती है दोस्तों तो उन्हें कोई टैक्स नहीं देना था, ऐसा प्रावधान किया गया था। लेकिन सरकार पूरा टैक्स मांग रही थी, ठीक है। इस बार क्या हुआ था, मान लीजिए तो मतलब इस बार क्या हुआ था कि मतलब जब ये खेड़ा सत्याग्रह हुआ तो उस वर्ष दोस्तों जो किसान थे उनकी फसल पूरी तरह बर्बाद हो चुकी थी और उनका मतलब ये कहना था कि वो टैक्स या जो लगान है वो नहीं दे पाएंगे, लेकिन सरकार फिर भी पूरा टैक्स मांग रही थी, तो इसलिए ये खेड़ा सत्याग्रह होता है। तो यहाँ पे अभी हमने किसान सत्याग्रह को समझ लिया, आपके सिलेबस में पीजेंट, पीजेंट सत्याग्रह लिखा था, उसको मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। पीजेंट सत्याग्रह हमने समझ लिया। अब हम टेम्पल एंट्री वगैरह वगैरह की यहाँ पे बात करते हैं, जैसे कि कास्ट का क्रिटिक, यानी कि देखिए मंदिर प्रवेश और जाति की आलोचना। Gandhi जी ने जाति व्यवस्था की आलोचना की और दलितों के लिए मंदिर के, मंदिरों के द्वार खोलने का, खोलने का सत्याग्रह चलाया। उन्होंने जाति विभाजन के खिलाफ आवाज़ उठाई और सभी लोगों के बीच समानता की बात की। उन्होंने बिरला मंदिर का उद्घाटन किया था, लेकिन उन्होंने इस शर्त पर उद्घाटन किया था कि सभी जातियों के लोग वहां प्रवेश कर सकें। देखिए दोस्तों, Gandhi जी ने मंदिर प्रवेश पर जो मतलब भेदभाव था कि जो निम्न जाति के लोग होंगे वो प्रवेश नहीं कर सकते हैं, तो इसकी कड़ी आलोचना की थी। इस पर उन्होंने सत्याग्रह चलाया था। इसके साथ ही जो जाति को लेकर जो भेदभाव था उस पर भी उन्होंने सत्याग्रह चलाया था। यहाँ ध्यान देना, ठीक है, Gandhi जी जाति को खत्म करने की बात नहीं करते हैं, लेकिन जाति की समानता की बात करते हैं। यहाँ पर अंबेडकर जी और Gandhi जी के जो विचार थे दोस्तों, वो दोनों मतलब के, के विचार यहाँ पे अलग-अलग दिखाई देते हैं। Gandhi जी का मानना था जाति ठीक है, लेकिन जातियों के बीच में समानता का व्यवहार होना चाहिए, किसी के साथ भेदभाव ना हो।
और अंबेडकर जी का दोस्तों यही मानना था कि जाति वगैरह को पूरी तरह ही ख़त्म किया जाए। लेकिन यहाँ पे अभी हम अंबेडकर जी या Gandhi जी के डिबेट्स यहाँ पर नहीं पढ़ रहे हैं कि दोनों में क्या अंतर था, इसको नहीं पढ़ रहे हैं। लेकिन फिर भी यहाँ पे जो Gandhi जी का जहाँ यहाँ पे जो विचार था उसको हमने यहाँ पे पढ़ा कि मंदिर प्रवेश पर और जो जाति की मतलब जाति व्यवस्था में जो भेदभाव था तो उस पर इन्होंने सत्याग्रह चलाया, ये हमने यहाँ पे बात समझी, ठीक है। इसके अलावा दोस्त, दोस्तों सामाजिक समरसता और सांप्रदायिक एकता, मतलब समाज में जो अलग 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 जो लोग रह रहे हैं उनके बीच सद्भावना, ठीक है, और जो सांप्रदायिक एकता है इसको बढ़ावा देने का इनके द्वारा प्रयास किया गया। Gandhi जी ने सामाजिक समरसता और सांप्रदायिक एकता के लिए सत्याग्रह का उपयोग किया। उन्होंने लोगों को धर्म, जाति और वर्ग के बाध्यों को पार करके एक दूसरे के प्रति सहानुभूति और सम्मान की भावना रखने के लिए प्रेरित किया प्रेरित किया। उन्होंने हिंदुओं और मुसलमानों के बीच एकता स्थापित करने का प्रयास किया ताकि अन्य समुदायों के साथ एकता को और मजबूत किया जा सके। मतलब दोस्तों जो सांप्रदायिक एकता है इसको बढ़ावा देने का प्रयास किया, समाज में एकता को, जो सद्भाव है एक दूसरे के प्रति, अलग-अलग जो धर्म हैं, अलग-अलग जो जातियां हैं, अलग-अलग जो वर्ग हैं, उनके बीच में एक सहयोग और सहानुभूति और सम्मान की भावना को बढ़ाने का प्रयास किया गया। इस पर उन्होंने सत्याग्रह चलाया। तो दोस्तों यहाँ पे हमने आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग यहाँ पे हमने सत्याग्रह को समझ लिया, थ्योरी समझ लिया, एक्शन में सत्याग्रह किस तरह किस रूप में सामने आया इसको भी हमने समझ लिया। यही कहूँगा सारी बातें आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। मैंने आपको बहुत कम शब्दों में अधिक बातें बताई हैं, इन सभी शब्दों का आप, आप, आप मतलब प्रयोग करें अपनी आंसर राइटिंग में, और कोशिश करें कि जितनी भी यूनिट्स हैं इस सब्जेक्ट में Gandhi and the contemporary world में आप सभी को अच्छे से पढ़ें। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और comment करके अपना फीडबैक ज़रूर दें। Thank you.